सब्सक्राइब से कनेकट को सूर्च से कनेकट किया सूर्च एक इए प्सक्राइब कि तो क्या होना है है कि एक पर पॉजिटी चार्ज दूसरे पर नगेटिव कर्ण Clean और कि बेच के बीच के बीच को यह होता है कि प्लेट के बीट का जो इस्पेस है यह क्या होता है कि एक इलेक्टिक फिल इस्टैब्लिश करने के लिए अच्वल में आपने जो भी सोर्स लगाया है उस सोर्स को कुछ वर्क करना पड़ता है यह इस्टैब्लिश करने के लिए और यही वर्क डंट बा अधा सौर्स क्या होता है जिसे हम कहते हैं पोटेंशिल एक्पैसिटर हाफ सीवी स्कॉर यह कौन सा वर्क है आलग कि पहले हम डैरिवेशन यह पूरे कर चुके हैं डिस इस दवर्क है है सिंप्ल सी बात है कि कुछ необходимо पो सोरस ने एक प्लेट छाए और पहँचा दिया दूसनी पर पहँचा दिया जिस प्लेट पर क्या ओजिटाओ क्रिया इसने निगेटेज और इस पौजीन ईगेटेव के बीच क्या बन ही इस ही सोर्स को कुछ काम करना परता किस सोर्स को जो सोर्स आपने है जोड़ा है और फिर सोर्स की सपरेंज हOW के इसका इसकी Kill सक्षिण है स्क्वाइर अब कंडिशन देखिए आप इंड़र के लिए एक आपने लॉन वनाली एंड़क्टर और इस इंड़क्टर को आपने करनेट कर दिया एक सोर्स या इंड़क्त ईग्म होत यहां करंट रिर्वेव करता है लेकिन कारण्टो इस्टाइब लिए और जब मैंट आपना ऐक मैगन इन इंसडाइप मेन करना लिए इस source को कुछ work करना पड़ा work is done by the source किस काम के लिए to establish this magnetic field और यही work done by the source क्या हुआ यह work done by the source यह आपका हो गया क्या मैगनेटिक पोटेंशल एनर्जी और इंडक्टर की मैगनेटिक पोटेंशल एनर्जी में convert हो गया यही स्टोर हो जाना ही रीजन है कैपैसिटर और इंड़क्टर के बीच चार्ज का एनर्जी का ऑसिलेशन होना कि एक बार कैपैसिटर में एनर्जी स्टोर हो गई ख को तबतक क्या पैसिटर खाली हुआ ठ तक क्या पैस्ट टार की इनड़जी इनड़क्टर में थी इनड़क्टर से एलेक्टिक पौनेर्जी प्टेंशल पाफ कायपैसिटर में और यही जिंगल जींगन मैं साय C जिंगल बेल जिंगल बेल नहीं कौन सा होता है गेम उसकी तरहाँ चलता रहता है और उसलेशन पॉसिबिल रहते हैं तो अब कितनी एनरजी इस्टोर होती किसी भी इंड़क्टर में इसका हम फॉर्मॉला निकालेंगे एक्वेशन फाइंड करेंगे जैसे ही क्या क्या है पहाई जए एक्वेशन को ऑस sortir तर में सूरी इंड़क्टर belki बीझडर को कितनी को क्या की है क्या के रफेंट खेंडर में फै फड्स फॉर्स का फिछ्डिन आउट क्वेशन कमेंडिक छिव्ट फॉरं डेग्ट स साऩी कितनी क वान तर अप ड würde by the source that is stored as magnetic potential energy of inductor simple mathematics will let at an instant the current through the inductor bi hence emf induced e equals minus l di by dt कि ठीक है पहली फॉर्मॉला ही आ चुका है और जो इंड्यूस डी अमएफ है कम से कम इसी के को लापका वोल्टेज भी होगा तो पावर कितनी हो गई इंस्टेंटेनियस पावर पी इसी कॉस्टू ई आई तो पावर इसी कॉस्टू अच्छा पावर का फॉर्मॉला क्या होता है पावर एक्चुली क्या है पावर है रेट आफ डूइंग वर्क ठीक है यह कितना है एल डी आई बाई डी टी इंटु आई निगेटिव साइन छोड़ दिया है आपर क्यों अक्सर हमें ऐसा करना पड़ता है निगेटिव साइन इस इन एक कॉर्डेंस विद बोलो लैंजिज लॉप कदम कि साइन निगेटिव का के लिए एंट टी इस एल डीआइवाइटि तो यहां से डी रवली क्या बनेगा का दी डवली इक्वल्स ओ आई एल डी बाई डी इस और टी खतम ओगी तो करिक देन आ बिल्कूर सइँ total work done to increase the current कहां से कहां तक from 0 to I total work done कैसे find होगा integration of BW कहां से कहां तक 0 सा आ तक का 0 to I कितना L I D I L कॉंसेंट है integration 0 to I I D I ओके कितना बना ही बोलो सीधा लिख दू कितना I square by 2 ठीक है हम क्या लिख्धे हुए फिर इसके बाद this work done by the source is stored as फदिन कि कमकेध लूंसानरμ चूंसानरम Esp your inductor, right?